तो आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर की बहुत ही मज़ेदार सी चटनी। आप इसे मोमोज वाली चटनी भी कह सकते हैं। यहाँ पर हम ले रहे हैं 10 से 12 सूखी लाल मिर्चें और 100 ग्राम लहसुन, जिसे मैंने रफली चॉप किया है। और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ मेथी दाना और राई। हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं एक किलो टमाटर का। यहाँ पर आप टमाटर देख सकते हैं, अच्छे वाले लाल लाल टमाटर। और मैंने ये बॉम्बे वाला टमाटर होता है ना, वो यूज़ किया है। देसी टमाटर यहाँ पर यूज़ नहीं कर रही मैं। और अब हम इन टमाटर पे बिल्कुल हल्का सा कट लगाएंगे, आप देख पा रहे हैं। और बहुत ही हल्का सा कट लगाना है, बिल्कुल डीप कट नहीं लगाएंगे। और इसी तरह सभी टमाटर में मैं कट लगा लूँगी। तो यहाँ पर टमाटर लेते टाइम आपको ध्यान रखना है कि टमाटर थोड़े टाइट होने चाहिए, हल्के लूज टमाटर नहीं लीजिएगा। अच्छे लाल लाल टमाटर लेंगे तभी आपकी चटनी मज़ेदार सी बनकर तैयार होगी। किसी भी पैन में या पतीले में आप गर्म पानी ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक पतीले में लिया है गर्म पानी, और पानी की क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए जिसमें हमारे सारे टमाटर ईजिली डिप हो जाएं। उससे ज़्यादा पानी हमने यहाँ पर नहीं डालना। तो सभी टमाटर को मैं इस गर्म पानी के बीच में डाल दूंगी। और अभी यहाँ पर गैस का फ्लेम हाई है और अच्छे से हमने इसे उबालना है। और अब हमने जो अपनी सूखी लाल मिर्ची ली थी वो भी हम इसी के साथ उबलते टाइम डाल देंगे। और इसकी ना हम डंडी उतार लेंगे पीछे से, जो सूखी ये पीछे से इसकी डंडी होती है ना, वो हम तोड़ लेंगे और मिर्ची डाल देंगे ऐसे। तो यहाँ पर सभी मिर्ची को और टमाटर को मैंने रख दिया उबलने के लिए। और अब जब तक ये अच्छे से उबलता है तब तक हम इसकी वेट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से उबाला आ गया है टमाटर और सॉफ्ट हो चुके हैं। और आप देख सकते हैं अब जो टमाटर की ऊपर की स्किन है वो बहुत ही इजीली रिमूव हो रही है। तो आप समझ गए होंगे उस टाइम मैंने कट क्यों लगाया था कि टमाटर अंदर से भी गल जाए और जो इसकी स्किन है बहुत ही इजीली रिमूव हो जाए। तो यहाँ पर टमाटर और हमारी मिर्ची अच्छे से उबल चुकी है और अब हम इन्हें मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो बिल्कुल आपने पतला ग्राइंड करना है, दरदरा नहीं रखना। और अब हम एक कढ़ाई में यहाँ पर लेंगे सरसों का तेल। तो यहाँ पर हमने लिए हैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और इसके अंदर हम ऐड करेंगे सरसों के दाने। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच सरसों के दाने इसके बीच में डाल दिए हैं और अब हम इन्हें अच्छे से पका लेंगे। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ 100 ग्राम लहसुन, जिन्हें मैंने रफली चॉप करके रख लिया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब हमने लहसुन और राई को इसके बीच में डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से हिलाते हुए पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छे से चलाते हुए पूरे मसाले को हमने इसे कुक करना है। तो जो हमने लहसुन डाला है बहुत ज़्यादा ब्राउन होने तक तो कुक नहीं करना, हल्का कुक हो जाए तब तक हमने इसे पकाना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अच्छे से हिलाते हुए हम इसे पकाएंगे मसाले को ताकि ये लग ना जाए नीचे।
और अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मेथी पाउडर। मैंने मेथी दाना लेकर उसे मिक्सी के जार में ग्राइंड कर लिया था और यहाँ पर मैंने उसका पाउडर बना लिया है। अगर आप चाहें तो मार्केट से डायरेक्ट पाउडर भी ले सकते हैं। और यहाँ पर मेथी पाउडर के साथ हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच नमक का, एक बड़ा चम्मच मेथी दाना है और एक बड़ा चम्मच नमक है। ये दोनों मसाले डालने के बाद हमने इसे इसे हिलाया है और अपना जो टमाटर हमने पहले से ग्राइंड करके रखे हुए थे वो हम इसके बीच में डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने टमाटर डाल दिए हैं और अब अच्छे से हम इसको कर देंगे मिक्स। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे से हिलाते हुए आप इस बैटर को मिक्स कर दें और इसे अच्छे से अब आप कुक करें। तो यहाँ पर चटनी को आपको अच्छे से कुक करना है ताकि जो टमाटर का कच्चापन है एक वो निकल जाए और जब तक टमाटर का जो आप पका रहे हैं इसका ऑयल ना निकल आए जब तक मसाले से, तब तक आपने इसे कुक करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसे काफ़ी देर अच्छे से कुक कर लिया है और जितना भी ऑयल था वो निकल कर बाहर आ चुका है। और अब हम इसके बीच में ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच सिरका। विनेगर का यूज़ किया है मैंने एक बड़ा चम्मच, और विनेगर का यूज़ इसलिए है कि इस चटनी को आप स्टोर कर कर रख पाएँ। तो आप इस चटनी को बनाकर स्टोर करके अपने घर पर रख सकते हैं और हमारी चटनी यहाँ पर तैयार हो चुकी है। और वैसे तो स्टोर आप करके रख सकते हैं, पर ये चटनी यकीन मानिए आप जैसे ही बनाएंगे घर वाले इतने पसंद करेंगे कि फटाफट से खाकर ख़त्म कर देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार सी चटनी की रेसिपी यहाँ पर बनकर तैयार हो चुकी है। तो आप इस रेसिपी को अपने घर पर कब बना रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आप इस चटनी को रोटी के साथ खा सकते हैं, परांठे के साथ खा सकते हैं। अल्टीमेट चटनी है, मज़ेदार सी चटनी, आप बनाकर ट्राई करें। तो अब हम बनाने जा रहे हैं kadi patta से एक बहुत ही मज़ेदार सी चटनी की रेसिपी। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ एक कटोरी kadi patta, एक कटोरी धनिया पाउडर और यहाँ पर मैंने यूज़ किया है काला नमक, थोड़ा सा लहसुन, प्याज, भुना हुआ जीरा। और अब हम अपने धनिए को यहाँ पर मिक्सी के जार में डाल देंगे। साथ ही साथ डाल देंगे हम इसके बीच में kadi patta और अब इसके ऊपर से रखेंगे हम हरी मिर्ची। तीन से चार लहसुन की कलियां मैंने यहाँ पर यूज़ की हैं। और इसी के साथ हम ऐड कर देंगे एक बड़ा प्याज जिसे मैं इसके बीच में कट करके डाल रही हूँ। और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच काला नमक और एक बड़ा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर। तो यहाँ पर ये सारे मसाले हमने डाल दिए हैं और ऊपर से निचोड़ेंगे आधा नींबू। तो ये जो चटनी है बहुत ही मज़ेदार सी बनती है। आप इस चटनी को बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। तो अब हम इसे मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा मैंने इसे मिक्सी में कर लिया है बहुत ही बढ़िया सा ग्राइंड और चटनी हो चुकी है बनकर तैयार। तो ये जो चटनी है आपके बालों के लिए, आपकी त्वचा के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है।
तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई के अंदर हम ऐड करेंगे एक बड़ा गिलास पानी का। तो यहाँ पर हमने इसके बीच में 100 ग्राम इमली का यूज़ करना है। तो यहाँ पर मेरी जो इमली है वो सीड वाली है, आप चाहें तो बिना सीड वाली इमली का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर इसी के साथ मैं ऐड कर दूंगी 100 ग्राम खजूर। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम इमली का यूज़ किया है और 100 ग्राम खजूर का यूज़ किया है। और अब हम इन्हें लिड लगाकर कवर कर कर इन्हें रख देंगे जब तक इसके अंदर अच्छे से एक उबाल नहीं आ जाता तब तक के लिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके अंदर बहुत ही बढ़िया सा उबाल जो है आ चुका है। और यहाँ पर हम गैस का फ्लेम जो है बंद कर देंगे। और गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है। और गैस से उतारने के बाद हल्का सा जब ये ठंडा हुआ है ना तो मैं मैशर से इसे अच्छे से मैश कर रही हूँ। आप चाहें तो हाथों से भी कर सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगता है आप वैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही बढ़िया से इसे मैशर से अच्छे से आप देख सकते हैं पूरा मैश कर दिया है। और जो इसके सीड्स होंगे ना वो अलग हो जाएंगे और जो इसका थिकनेस होगी वो एक अलग हो जाएगी। तो यहाँ पर अब हम एक लेंगे बड़ा सा बाउल और लेंगे स्ट्रेनर और छन्नी के अंदर ना हमने इसे बहुत ही बढ़िया सा छान देना है। तो हमारा जो छानने से क्या होगा कि इसका जो भी छिलके होंगे या इसकी जो भी गिटक होंगी खजूर की, इमली की, वो सारी छन्नी में आ जाएंगी और जो हमारा इमली वाला पार्ट है वो नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारी गिटक्स हैं। तो इसी तरह मैं इसे अच्छे से छान रही हूँ ताकि एक जो हमें चटनी बनाने के लिए मटेरियल चाहिए वो नीचे छन जाए और सारे जो ऊपर के वेस्ट मटेरियल है वो बाहर निकल जाए। तो बहुत ही बढ़िया से अच्छे से छानते हुए यहाँ पर चम्मच से दबाते हुए इसे छानिएगा। तो आप देख सकते हैं सारे को मैंने अच्छे से बैटर को छान लिया है यहाँ पर। और उसी कढ़ाई के अंदर हम अपनी छनी हुई चटनी को, जो हमने इमली और खजूर की चटनी बनानी है, उसको वापस डाल देंगे और इसके बीच में हम ऐड करेंगे 100 ग्राम गुड़ का। तो यहाँ पर क्वांटिटी मेन ध्यान देने वाली है, 100 ग्राम इमली, 100 ग्राम गुड़ और 100 ग्राम खजूर का यूज किया है। तो तीनों की क्वांटिटी सेम होनी चाहिए, तभी आपकी जो चटनी है बिल्कुल परफेक्ट बन पाएगी। और अब हम इसके बीच में अपने मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच काला नमक और इसी के साथ एक बड़ा चम्मच सफ़ेद नमक और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर। ये सब डालने के बाद हमने इसे बहुत ही बढ़िया सा मिक्स कर देना है। तो आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छे से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ और इसे हम कुक करेंगे जब तक इसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाए। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो उबाल है इसमें काफ़ी अच्छे से आ चुका है। और अभी हम इसे एक बारी चेक करेंगे कि जो हमारी चटनी है वो कितनी उसकी गाढ़ी हुई है, कितनी गाढ़ी नहीं है। यहाँ पर मैं इसके बीच में थोड़े से सफ़ेद तिल का यूज़ कर रही हूँ। इसे डालने से चटनी का स्वाद भी बहुत आएगा और चटनी लुक वाइज भी बिल्कुल परफेक्ट मार्केट स्टाइल जैसे बनेगी। तो यहाँ पर हमने तिल डालने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडे हो जाएगी तो उसके बाद अब हम इसे यहाँ पर कांच के कंटेनर में निकाल रहे हैं। आप चाहें तो किसी भी कंटेनर में निकाल के इसे रख सकते हैं और यहाँ पर इस चटनी को आप कांच के कंटेनर में निकालने के बाद तीन महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया खजूर और इमली की चटनी घर पर बनकर तैयार हो चुकी है।